हे गाईस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लीची के पौदे हम बीच से अपने घर पर कब और कैसे ओगाएं वो भी बहुती आसानी से इसके लिए चाहिए आपको अच्छी फ्रेस लीची रैट कलर की अगर आप जो हरे कलर की लीची लेंगे तो उसके जो बीच हैं आपके जर्मिनेट नहीं होंगे तो जब भी आप लीची को बीच से ग्रो करना चाहते हैं तो अच्छी रेट कलर की जो लीची है उनको लें और उनी के जो बीच है उनको आप ग्रो करें लीची के पौदे को उगाने का सही समा है मार्च अप्रेल जब भी आपको मार्केट में लीची मिले उनको आप घर पर ले आए और उन बीजों से आप लीची के पौदे अपने घर पर तैयार कर सकते हैं लीची के बीच को स्प्राउट करने के लिए हम ये पेपर टॉबल ले रहा हैं और जो लीची के बीच हम कुछ दिन इस पेपर टॉबल पर रख देंगे जब जो हमारे बीच स्प्राउट हो जाएंगे तो उनको हम मिट्टी पर लगा देंगे सबी बीच पेपर टॉबल पर रखने के बाद उसमें आप हलका हलका पानी का स्प्रे कर दें और स्प्रे करने के बाद इस पेपर टॉबल को आप एक एर टाइट बॉक्स लें और इस पेपर को आप उस पर रख दें इसके बाद जो बॉक्से आप ऐसे जगा रखे जहां पर इसको डाइट सनलाइट ना मिले इस पेपर पर आप एक ही बार पानी दें इस पेपर टोबल पर आप बार बार पानी ना दें और जो हमारे सभी बीज हैं इस्प्राउट हो चुके हैं अब इन बीजों को हम मिट्टी में लगा देंगे। जब भी आप लीची के जो पौदे बीज से ग्रो करना चाहते हैं तो आप फ्रैसी सीट से उनको आप ग्रो करें। अगर उन बीजों को आप धूब में सुकाते हैं या स्टोर करके उनको बाद में ग्रो करना चाहते हैं तो जो बीज हैं आपके ग्रो नहीं होंगे। इन बीजों को हम मिट्टी में लगा देंगे जिसके लिए जो हम यूस कर रहा है वो हमाई पास कोकोपीट है इस परकार आप बीज का जो वाइट हिस्सा है उसको आप मिट्टी पर गड़ा दें क्योंकि जो बीज का वो रूट सिस्टम होता है तो सबस्पहले जो बीज में इस रूट निकलती है फिरोज के बाद सूट निकलती है तो इस परकार हमने इस कोकोपीट में लगा दिया है इसके बाद इसको आप पानी दे दें और पानी देने के बाद इस पॉट को आप ऐसी जगा रखे जहां पर इस पॉट को लगबग 2-3 गंटे के सूरज की रोशनी मिल सके दोस्तों लगबगी हमारे एक मैने बात का रिजेल्ट है और जो हमारे लीची के पॉटें अच्छी तरीके से इनने ग्रोथ ले ली है अब इनको सही समय आ चुका है कि इन पॉटों को आप सेपिट जमीन पर लगा दें जिससे की जो अपनी ग्रोथ है अच्छी तरीके से ये ले सके बहुत से वीवर्स का सवाल ये रहता है कि जो हम लीची के पॉटे बीस से तयार करते हैं उसमें फल लगते हैं कि नहीं दोस्तों उसमें फल लगते हैं पर जो फल लगने का समय है उसमें कुछ जादा लगता ह लगवग इसमें 5-6 साल लग जाते हैं इसमें फल लगने पर अगर आपको लीची के पौदे पर जल्दी फल लेना हो तो आप जो नरसरी से जो ग्राफ्टेट पौदे होते हैं या air layering से तयार की हुए पौदे होते हैं उनको आप ले आए और उनको आप घर पर लगा सकते हैं अगर आप लीची के पौदे गमले पर लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आप 18 से 20 इंस का पौट लें और जो आप पौदा लें वो air layering या grafted ही पौदा लें जिससे कि जो आपको लीची के फल हैं उसमें आपको जल्दी मिनने लगेंगे दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें